हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो सबसे पहले अपने मुबाइल पर पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं के गिरते हैं शैसवार ही मैदान चंग में वो तिफल क्या गिरेगा जो घुटनों के बल चले मिर्जा अजीम बेग अजीम की इस अमर पंक्ती को बस पर परमुक मायवती ने समर्पित किया है हमारे देश के उन कर्मट वैग्यानिकों को जिन्होंने चंदर्यान टू मिशन को काम्याब करने में अपना जी जान सब कुछ लगा दिया ये वक्त की बात है कि अन्दिन समय में लेंडर चांद पर नहीं उतर सका लेकिन इस से हमारे वैग्यानिकों का परिशरम कम नहीं हो जाता उनकी वो दिन रात की मेनत जो चंदर्यान टू मिशन को दुनिया के सामने जाकर भारत के गौरब को बढ़ाना था वो किसी भी दर्जा कम नहीं आकी जा सकती ना काम्याबी का अभिन अंग है हम सब अपनी गल्तियों से ही सीखते हैं बसपा सुप्रीमों मायवती ने भी देश के जहीन वैग्यानिकों का मनोबल बढ़ाते हुए कहा कि निराश या पर हताश होने की जुरुत नहीं है क्योंकि चोट वही खाते हैं जो मैदान में होते हैं और जो घर से नहीं निकला वो चोट क्या खाएगा मैदाने जंग में वही सिपाई घायल होगा जो जंग में अपना जोहर दिखाएगा लेकिन जो मैदान में ही नहीं आया तो वो क्य जखम खाएगा, मुश्किले कितनी भी आएं, ऐसे फलता कितना भी घेरे, लेकिन एक सैनिक का काम निरंतर आगे बढ़ते रहना है, पीस पेपर मुख ट्वीट करती हैं और कहती हैं कि इस मिशन ने समस्त जन्मानस को रोमान चित किया है, इसके बाद वो आगे बढ़ने का सं दाने जंग में वो तिफल क्या गिरेगा जो घुटनों की बल्चरे, वेग्यानिकों को देश हित में काम करते रहने के लिए उनकी होसले को बढ़ाते रहने की जरूरत है, मिशन चंद्रियान 2 का लेंडर विकरम 7 सितंबर को चांद की सता पर उतरने वाला था, लेकिन पूरा देश आपके साथ है, हमारा होसला मजबूत हुआ है, और चांद को छोले की हमारी इच्छा शक्ती बढ़ी है, और हम ये बात फिर दोराते हैं कि पूरे देश को इसलों के वेग्यानिकों पर गर्व हैं, और हम उनके साथ हैं, और हमें काम्याबी जरूर बेंगे। झाल